नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आज हम बात करने वाले हैं HDFC bank के बारे में। आज HDFC bank ने अपना साइकोलॉजिकल लेवल तोड़ दिया है। थाउजेंड रुपीज का साइकोलॉजिकल मार्क टूट चुका है और थाउजेंड के नीचे क्लोजिंग हो चुकी है। तो इसके आगे के लेवल्स और टारगेट्स क्या होने चाहिए उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। तो चलिए बात करते हैं HDFC bank के बारे में। तो आप देख सकते हैं कि HDFC bank का लास्ट ट्रेडेड प्राइस है नाइन एटी सेवन रुपीज, जो कि आज है 2.82% नीचे। अगर बात करें इसके 52 वीक लो के बारे में तो वो है सेवन थर्टी एट रुपीज, जिससे ये अभी अच्छा खासा ऊपर चल रहा था, लेकिन अपने 52 वीक हाई 1305 से अभी भी अच्छा खासा नीचे ही चल रहा है, यानी कि बीच में खड़ा हुआ दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं इसके टेक्निकल रेटिंग के बारे में, तो यहाँ पर टेक्निकल रेटिंग इसे वेरी बुलिश बता रहे हैं। अगर बात करें इसके वैल्यूएशन के बारे में तो five lakh forty one thousand crore की मार्केट कैप है, पीई रेशियो है 20.63, जबकि इंडस्ट्री का पी है 23.87। प्राइस टू बुक की बात करें तो 3.09 है, डिविडेंड यील्ड है 0.76 और डिलीवरेबल्स की बात करें तो 31.16% की डिलीवरी हमें दिखाई दे रही है। तो अब देखते हैं कि चार्ट पर हमें कौन से लेवल्स और टारगेट्स दिखाई देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि हम लोग चार्ट्स पर आ चुके हैं, जहां पर हमें पता चलता है कि मार्केट क्रैश से पहले इसका प्राइस हुआ करता था 1300 के आसपास, लेकिन अच्छी खासी गिरावट का सामना करना पड़ा है। 750 के आसपास इसने सपोर्ट लिया, उसके बाद अच्छी खासी अपमूव दिखाई थी, लेकिन फिर से गिरावट का माहौल शुरू हो गया। 850, 825 के आसपास इसने सपोर्ट लिया, उसके बाद अभी अच्छी मूवमेंट बनी हुई है। अगर बात करें इसके पिछले कुछ दिनों के बारे में तो इसने अपने 100 डेज के ईएमए के ऊपर क्लोजिंग दे दी थी। ये अपने 200 डेज के ईएमए के आसपास जाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन सेलिंग प्रेशर बढ़ गया। अगर बात करें पिछले कैंडल के बारे में, यानी कल की कैंडल के बारे में, तो आप देख सकते हैं गैप अप ओपनिंग हुई थी, 1050 के भी ऊपर ओपन हुआ था, लेकिन सेलिंग प्रेशर आ गया और स्टॉक काफी नीचे आ गया था, लेकिन उसने सपोर्ट लिया था अपने 100 डेज के ईएमए के ऊपर। लेकिन आज वो लेवल टूटता हुआ दिखाई दे रहा है और क्लोजिंग हुई है नाइन एटी फोर रुपीज के आसपास अपने 100 डेज के ईएमए के काफी नीचे। अब मैं आपको अलग-अलग इंडिकेटर्स बताना चाहूंगा, वहां पर कैसी सिचुएशन है वो भी बताना चाहूंगा। मनी फ्लो इंडेक्स का जो नंबर निकल कर आता है वो है 76.64, यानी कि काफी ज्यादा ऊपर निकल चुका है मनी फ्लो इंडेक्स का नंबर, ओवरबॉट ही हो चुका है हम ऐसा कह सकते हैं। हालांकि 80 के ऊपर जाता है तो ओवरबॉट कहा जाता है, लेकिन उसके नज़दीक ही है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ इसने ऑलरेडी डेमोन्स्ट्रेट कर दी है, इसलिए थोड़ा सा हमें टेक्निकल करेक्शन देखने को मिल सकता है। अब मैं आपको आरएसआई का नंबर बताना चाहूँगा, तो जो आरएसआई का नंबर निकल कर आ रहा है वो है 55.9। तो आप देख सकते हैं कि थोड़ी सी वीकनेस बनती हुई दिखाई दे रही है। पिछले कुछ दिनों से आरएसआई का नंबर नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है। एमएसीडी के बारे में बताना चाहूँगा। एमएसीडी का जो हमें सिचुएशन बनता हुआ दिखाई दे रहा है, इसने काफ़ी समय पहले इसने बुलिश क्रॉसओवर दे दिया था, उसके बाद अच्छी तेज़ी भी देखने को मिली, लेकिन अभी वीकनेस आती हुई दिखाई दे रही है। पिछले जो दो हिस्टोग्राम बनकर दिखाई दे रहे हैं वो रेड हिस्टोग्राम है, यानी कि थोड़ी सी गिरावट का माहौल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अब देखते हैं बॉलिंजर बैंड की सिचुएशन कैसी है। बॉलिंजर बैंड के लोअर बैंड के आसपास सपोर्ट लेने के बाद स्टॉक ऊपर मूव करना शुरू कर दिया था, लेकिन अपने अपर बैंड के आसपास इसके रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा और स्टॉक नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है। मीडियन के बारे में बात करें तो मीडियन है नाइन ट्वेंटी सिक्स रुपीज़, अगर लोअर बैंड की बात करें तो वो है सेवन नाइन्टी वन रुपीज़ का। पिवट पॉइंट्स के बारे में बात करेंगे तो पिवट पॉइंट जो यहाँ पर बनकर आता है, पिवट लेवल जो बनकर आता है वो है नाइन हंड्रेड एंड ट्वेल्व रुपीज़। दो रेजिस्टेंस को ये ऑलरेडी तोड़ चुका था, लेकिन वहां पर सस्टेन नहीं हो पाया और स्टॉक वापस नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो जो नीचे के सपोर्ट्स हैं उसको भी एक बार जान लेते हैं। एट सिक्सटी फाइव का और सेवन सेवेंटी एट का सपोर्ट यहाँ पर बनकर आ रहा है। उसके एकदम नीचे की बात करें तो सिक्स फोर्टी फोर का भी सपोर्ट यहाँ पर दिखाई देता है, लेकिन इतनी ज़्यादा गिरावट एक महीने के दौर में हो सके इतना पॉसिबिलिटी कम ही रहती है। अब मैं आपको ऑल टाइम चार्ट दिखाऊंगा जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट करेगी। वहां पर देखते हैं कैसी मूवमेंट बनती हुई दिखाई दे रही है। तो आप देख सकते हैं कि ऑल टाइम चार्ट लगा है जहां पर एक कैंडल वन मंथ को रिप्रेजेंट कर रही है। कभी भी इस बैंक में हमें डीप करेक्शन देखने को मिल रहे हैं। जनरली ये अपने 20 मंथ्स के ईएमए के ऊपर ही ट्रेड करता है। बहुत कम बार ऐसा हुआ होगा कि अपने 20 मंथ्स को ईएमए के तोड़कर नीचे आता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन फिलहाल की सिचुएशन को देखें तो काफी एकदम गंभीर सिचुएशन बनती हुई दिखाई दे रही है। अपने 100 मंथ्स के ईएमए के आसपास इसने सपोर्ट लिया था, तो आप समझ सकते हैं अच्छी खासी गिरावट इसमें देखने को मिली है। अगर बात करें पोजिशन के बारे में, अगर आपने बहुत ही ज्यादा ऊपर पोजिशन ली है तो मेरा मानना है इसे आप होल्ड कर सकते हैं, क्योंकि फंडामेंटली स्ट्रांग बैंक है, स्ट्रांग कंपनी है, लॉन्ग टर्म में आपको अच्छा मुनाफा बनाकर दे सकती है। अगर आपने फिलहाल अभी पोजीशन ली है, प्रॉफिट में चल रहे हैं, तो मेरा मानना है प्रॉफिट होल्ड कर सकते हैं अगर आपका होराइजन लॉन्ग टर्म का है। अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए लिया है, शॉर्ट टर्म प्रॉफिट के लिए लिया है, तो आप ऑफकोर्स इसमें प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं। फ्रेश बाय के बारे में बात करूं तो मैंने आपको 850 के नीचे आपको बाइंग करने को कहा था, जहां पर ये कंसोलिडेट होता हुआ दिखाई दे रहा था। अगर आपने वहां पर इसमें बाइंग नहीं की है तो आप फिलहाल वेट कर सकते हैं, क्योंकि हमने देखा बॉलिंजर बैंड का जो अपर बैंड था उसके आसपास ये ट्रेड कर रहा है, इसलिए थोड़ी और गिरावट इसमें आने को मिल सकती है। एमएसीडी में भी हमने देखा कि थोड़ी सी वीकनेस बनती हुई दिखाई दे रही है। मनी फ्लो इंडेक्स में भी देखा कि काफी ज्यादा ओवरबॉट हो चुका है, तो इसमें थोड़ा सा टेक्निकल करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। इसलिए मेरा मानना है कि थोड़े नीचे आ जाए उसके बाद इसमें बाइंग का सोच सकते हैं। मैं आपको लेवल्स बताना चाहूंगा कि कहां से हम बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी अपना सकते हैं। कुछ लेवल्स जो है वो है फिफ्टी डेज का ईएमए और ट्वेंटी डेज का ईएमए, ये तो काफी नजदीक दिखाई दे रहा है। अगर लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए तो वैसे तो स्टॉक अच्छा है, लेकिन मेरा मानना है थोड़ा और नीचे आ सकता है, इसलिए मैं आपको यहाँ पर रिकमेंड नहीं करूंगा। लेकिन आप यहाँ से बाइंग करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो मेरा मानना है नाइन हंड्रेड के नीचे अगर आपको ये मिलता है तो इसमें अच्छी वैल्यू आ जाती है, वहां से आप बाइंग करना शुरू कर सकते हैं। नाइन हंड्रेड के नीचे एट फिफ्टी, एट सेवेंटी या फिर उसके भी नीचे अगर आपको मिलता है तो आप बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी के साथ हर पाँच या दस परसेंट के करेक्शन के साथ इसे एक्यूमुलेट कर सकते हैं लॉन्ग टर्म के लिए।
तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.